वडनगर ने एतिहासिक अने सांस्तुतरिक विरासत्ते वेश्विक कक्षाये उजाकर करवा अने दुनियानों श्रेष्ट टुरिजम डेस्टिनेसंस बनाबवाना निर्धार साथे महात्मा मंदिर घांदी नगर खाते केंदर ना आरकोलोजे विभाग अने गुजराज सरकाना सयुक्त उप्ट्रमे तारिक अठार थी विस्मी में दर्मियान त्रीदेवसी और सोप्रतमवार वडनगर इंटरनेशनल कॉन्फरंस 2022 योजाई रही जैना प्रारम प्रसंगे उपसित रयाबबाद केंदरिया सांस्त प्रुदिक राज्यमंत्री श्री मिनाक्षी लेखिये इतिहास एक नगरी वडनगने मुलाकार लिते हैं यह प्रधान मंत्री श्री नरिंद बाई मूदी जी की जम स्थली है लेकिन यहां आकर जो इस जगह का इतिहास जाना जिसमें साथ अलग-अलग समय की जो लेयर्स है जो परत है वो मिलती है और किस प्रकार से यहां के लोग अपनी कारे शैली के लिए मेहनत के लिए जाने जाते हैं कितनी कितना सुखा पड़ा हो कितनी तकलीफे रही हो लेकिन यहां की महंती लोगों की जो शैली है चाहे वो शंक से जो आज शंक ही हम लोग बंगाल में प् कि इसी दूसरी शताब्दी एसापूर्व में यहाँ बनती थी और सोने का काम होता था और विभिन विभिन समय पर यहाँ पर विभिन प्रकार का काम रहा लेकिन सबसे बड़ी बाद जो है कि इस शहर के इर्दगेर्द इस थान के इर्दगिर्द बहुत सारे घाटों का और बहुत सारे पानी के सरनरक्षन के लिए शर्मिष्टा जील और अन्य ऐसी जील तलाबों का निर्माण हुआ जिसकी वजह से यहां के लोग हर मुश्किल के बावजुद यहां ठिके रहें जो की इन लोगों की जो कारेशम्ता और एक कठिनाई को का सामना करने की जो ताकत है वो यहां के पता चलता है और इसी से अंदाजा लगाए जा सकता है कि भारत के प्रधानमंतरी जी का जन्म ही ऐसी धर्ठी पर हुआ जहां के लोग इतने ज़दा मेहन्ती हैं और साथ ही इत इतने जादा रिजिलियंट हैं कि वो किसी भी मुश्किल का सामना भात बाखुबी और बड़ी खुशी से करते हैं। विकास को लेकर यहाँ पर जो एसाई है उसका और जो गुजरात सरकार है उसके जो शीफ सेक्ट्री हैं उनकी तरफ से एक वड़नगर डिवेलपमेंट को अपरेशन बना है और उस डिवेलपमेंट को अपरेशन के तहत इस क्षेतर का विकास लगातार हो रहा है और आगे भी उसको एक विज्ञानिक धंग से करने का प्रयास है, साथ ही वड़नगर के जो क्षेत्रवासी हैं, उन सब से मेरा आग्रेह रहेगा, कि स्वच्चता के प्रती जागरूक रहें, क्योंकि आप ही के बीच से निकलेवे भारत के प्रधान मंत्री हैं, जिन्नोंने स्वच भारत तभ्यान का हम सब को रास्ता दिखाया है, और वड़नगर कैसे साफ हो, इसके लिए आप सब को मेहनत करनी पड़ेगी, और साथ ही प्लास्टिक, सिंगल यूस प्लास्टिक, चिप्स के पैकेट, ऐसी चीजों का, जितना भी कम से कम हो, इस्तेमाल हो, और साथ ही उन सब को स इस्तेमाल करते हुए, पानी का भी संरक्षन किया जाया, और बहितरीन क्वालिटी के जो आर्किटेक्चर है, मकान है, बाकी चीज़ें है, उनको वेग्यानिक धंग से बनाया जाए, उत्साहित है, और आज खास तोर पे, आज के दिन जो की वर्ल्ड इंटर्राशनल डेय दूनिया भर के संग्रालियों का दिवस है, तो संग्रालों में क्या रखा जाता है, जो ऐसी साइट से निकला हुआ समान है, ऐसी जगाओं से निकला हुआ जो समान है, उसको संरक्षित करने का प्रयास है, वो किया जाता है, यहां पर जो हमारा इंडो-Pasific और इस तरीके क और यहां से जो मोती मिलते हैं यहां के चोटी-चोटे, मोती जिए हैं उससे पताआ चलता है कि किस तरीके से पष्च्चिमी पुर्व एक दूसरे से कनेक्टिटा और वियापार का अगमन्द भास यहां पर उसमे जो लिखी चीजे कर भाफार दोब की है और उसमें जो लिखा गया है वो भी यहां पर प्राप्त हुआ है तो मैं तो बहुत हैरान हूँ कि इस प्रकार के अवशेश यहां पर मिले हैं जो इतिहास की कई पन्ने और कई पर्तों को खोलेंगे तो ये साइट फिर आपका तुरन और अप्रेना स्थल और मोदेरा कुछ जितना हो पाएगा उतना करूगी कोशिश रहेगी अधिक से अधिक करने के आमुलाकात वेडाये तेमनी साथे दिलही मा केंदरने फ्लेंग्शिप यूजनाउना अमली करनना गुजरातना नोडल अधिकारी तरीकी कारियरत स्रूशी निलम रानी, जिला कलेक्टरों दितग्रवाल, जिला विकास अधिकारी डॉक्टरों प्रकाश आर्कोलोजी सर्वी ओफ इंडियाना वडुद्रा सरकल्ना सुप्रिटेंडेड ओफ आर्कोलोजी स्री सुब्रीमिन्य, इंचार्ज निवासी अधिक कलेक्टर एसडी गिल्वा अने मैसानाना अधिकारी उपसित रहा हता